गुड इवनिंग दोस्तों, मेरा नाम है Dr.k.s.chougule और हमारे चैनल Doctor Consult में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि बॉडी के अंदर जो testosterone हार्मोन होता है उस testosterone हार्मोन को हम नेचुरली कैसे बढ़ा सकते हैं इसके बारे में। तो सबसे पहली बात कि अगर आपको अपने बॉडी में testosterone की क्वांटिटी को, testosterone के लेवल्स को अगर नेचुरली बढ़ाना है तो आपको सबसे पहली बात कि डेली बिना चूके एक्सरसाइज करनी पड़ेगी। तो डेली एक्सरसाइज करना testosterone को बढ़ाने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। इसके साथ साथ एक्सरसाइज करते वक्त वेट लिफ्टिंग करना, मतलब कि वज़न उठाना, ये भी ज़्यादा काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है testosterone की लेवल्स को बढ़ाने में। तो डेली एक्सरसाइज करना विथ वेट लिफ्टिंग एक्सरसाइज ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है testosterone के लेवल को नेचुरली बढ़ाने के लिए। इसके बाद उस व्यक्ति को खाने में हमेशा बैलेंस डाइट लेनी चाहिए। बैलेंस डाइट का मतलब होता है कि उस डाइट के अंदर उस व्यक्ति को प्रॉपर क्वांटिटी में कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स और फैट्स सभी चीज़ें मिलनी चाहिए। ऐसा नहीं कि सिर्फ कार्बोहाइड्रेट्स खा लिए और उस खाने के अंदर प्रोटीन ही नहीं है, तो ऐसा सभी चीज़ें प्रॉपर क्वांटिटी में उस व्यक्ति के खाने के अंदर होनी चाहिए वो प्रॉपर बैलेंस डाइट होनी चाहिए। तो इसके बाद जो तीसरा स्टेप होता है नेचुरली testosterone को बढ़ाने के लिए, वो होता है minimise your stress and cortisol levels. मतलब अगर आप बार बार किसी भी चीज़ का स्ट्रेस लेते हो, हमेशा टेंशन में रहते हो, तो इसकी वजह से भी testosterone हार्मोन की लेवल काफ़ी ज़्यादा कम हो सकती है और अपोजिटली इसकी वजह से कॉर्टिसोल के लेवल काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो कॉर्टिसोल और testosterone ये दोनों चीज़ें एक दूसरे से इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। जब भी testosterone बढ़ता है तो कॉर्टिसोल कम हो जाता है और जब भी कॉर्टिसोल बढ़ जाता है तो testosterone कम हो जाता है। तो आपको हमेशा testosterone कैसे बढ़ाए रखना है और कॉर्टिसोल को कैसे कम रखना है, इस चीज़ को काफ़ी ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा। इसके लिए आपको हमेशा अपनी स्ट्रेस लेवल्स कम रखनी पड़ेगी। स्ट्रेस कम करने के लिए आपको हमेशा हैप्पी रहना, योगा, प्राणायाम, मेडिटेशन, इन चीज़ों का आप इसके लिए सहारा ले सकते हो। इसके बाद testosterone को नेचुरली बढ़ाने के लिए हमें सुबह उठते ही सनलाइट लेनी चाहिए, जिसको कि हम एक फ्रेश सनलाइट बोलते हैं, जो कि सुबह सात बजे से लेकर के सुबह नौ बजे के दरमियान, सुबह के जो दो घंटे होते हैं, सुबह के सात से लेकर के सुबह के नौ बजे तक, इन दो घंटे के अंदर सुबह में जो पहली पहली सूरज की रोशनी आती है उसके अंदर अगर हम बैठते हैं तो उसकी वजह से भी हमारे बॉडी के अंदर विटामिन डी बढ़ विटामिन डी बनता है और इस नेचुरली बनने वाले विटामिन डी के वजह से हमारे बॉडी के अंदर testosterone के लेवल बढ़ने में काफ़ी ज़्यादा मदद होती है। तो इसके लिए सुबह की जो पहली सूरज की किरणें होती हैं उनको फेस करना, उनको अपने बॉडी के ऊपर लेना, ये काफ़ी ज़रूरी होता है, जिसकी वजह से कि नेचुरली testosterone बढ़ सके। और अगर किसी कंडीशन की वजह से वो व्यक्ति या फिर वो पेशेंट नेचुरली सनलाइट नहीं ले पा रहा तो फिर उस व्यक्ति को ज़रूर से विटामिन डी थ्री के सप्लीमेंट लेने चाहिए। आजकल विटामिन डी इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन के फॉर्म में भी मिलता है और ओरली टैबलेट या फिर ओरली कैप्सूल के फॉर्म में भी मिलता है। ओरली टैबलेट आपको हफ्ते में एक बार लेनी होती है और जो इंजेक्शन आता है वो भी इंट्रामस्कुलर आपको हफ्ते में एक बार ही लेना होता है। तो ये अल्टरनेटिव है उन लोगों के लिए जो लोग डायरेक्टली सनलाइट नहीं ले सकते उनके लिए, और जो लोग नेचुरली सनलाइट ले सकते हैं तो उनके लिए it is the best to take the natural sunlight rather than taking those tablets and capsules. तो नेचुरली testosterone के लेवल बढ़ाने के लिए आपको आपके खाने के अंदर ज़रूर मल्टीविटामिन और मिनरल का कोई सप्लीमेंट लेना चाहिए। तो मल्टीविटामिन और मिनरल का सप्लीमेंट लेने की वजह से भी हमारे बॉडी के अंदर जो testosterone लेवल है वो बढ़ने में काफ़ी ज़्यादा मदद होती है। इसके अंदर एक सबसे ज़रूरी जो इंग्रेडिएंट होता है वो होता है जिंक। तो जिंक का आपके खाने में होना काफ़ी ज़्यादा मददगार साबित होता है testosterone को बढ़ाने के लिए। तो ऐसे मल्टीविटामिन और मिनरल के जो सोर्सेस है जिनके अंदर जिंक काफ़ी मात्रा में है, उन उन चीज़ों को या फिर उन सप्लीमेंट्स को आप अपने खाने के अंदर या फिर अपने रूटीन के अंदर ज़रूर से इंक्लूड कर सकते हो। इसके बाद जो सिक्स्थ पॉइंट होता है हमारे बॉडी में testosterone को नेचुरली बढ़ाने के लिए, वो होता है गुड एंड साउंड स्लीप। मतलब अगर आपको हर रोज़ रात अच्छी नींद आती है तो उसके वजह से भी testosterone बॉडी में बनने के लिए और बढ़ने के लिए काफ़ी ज़्यादा मदद मिलती है। हर रोज़ लगभग छः सात घंटे गहरी नींद लेना काफ़ी ज़रूरी होता है, जिसकी वजह से कि आपके बॉडी के अंदर testosterone काफ़ी अच्छी मात्रा में बन सके और बढ़ सके। इसके बाद आयुर्वेदा में बताए गए कुछ ऐसे नेचुरल testosterone के बूस्टर मेडिकेशंस होते हैं जो कि आप अपने रूटीन के अंदर इस्तेमाल कर सकते हो, जिनको कि हम मेडिकेशंस ऐसे तो नहीं बोल सकते, लेकिन इनको आयुर्वेदा में एज ए मेडिकेशन ही बताया गया है। तो इन चीज़ों को अगर आप अपने खाने के अंदर लेते हो तो इनकी वजह से भी हमारे बॉडी में testosterone के फॉर्मेशन को या फिर testosterone के बढ़ने में काफ़ी अच्छा बूस्ट मिलता है। ऐसे कुछ आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंट्स की अगर हम बात करें तो इसके अंदर सबसे पहले होता है अश्वगंधा। तो अश्वगंधा आप अपने खाने के अंदर ले सकते हो, ये पाउडर फॉर्म में भी मिल सकता है। अश्वगंधा के साथ साथ जिंजर, जो कि मोस्टली सभी किचन में आपको मिल जाएगा। तो अश्वगंधा लेना, जिंजर लेना और इसके साथ साथ शिलाजीत लेना, ये कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट्स है, ये कुछ ऐसे आयुर्वेदिक प्रिपरेशंस है जिनको लेने की वजह से आपके बॉडी में testosterone का फॉर्मेशन या फिर testosterone के लेवल काफ़ी अच्छी मात्रा में बढ़ सकते हैं। और जो लास्ट पॉइंट होता है testosterone को बढ़ाने के लिए, वो होता है कि सभी ऐसी चीज़ों को अवॉइड करना जो चीज़ें आपके बॉडी के अंदर एस्ट्रोजन जैसे हार्मोन को बढ़ावा दें, या फिर अवॉइड एस्ट्रोजन लाइक कंपाउंड्स। जो भी ऐसे कंपाउंड है जो कि एस्ट्रोजन के जैसे एक्ट करते हैं और एस्ट्रोजन के जैसे ही होते हैं, उनको हमें अवॉइड करना है। जैसे कि बीपीए या फिर जो पैराबेंस होते हैं, जो कि मोस्टली जो पानी के बॉटल्स होते हैं जो कि हम लेते हैं पानी पीने के लिए, इनके अंदर काफ़ी ज़्यादा मात्रा में बीपीए होता है। और जब भी हम इस तरह से इस तरह के बॉटल्स में कुछ खाने पीने की चीज़ें रखते हैं और फिर उन्हें खाते हैं तो ये सब पैराबेंस और बीपीए के जो कंपाउंड्स होते हैं ये हमारे बॉडी के अंदर चले जाते हैं, एस्ट्रोजन के जैसे ही बर्ताव करने लगते हैं। तो इनके वजह से भी हमारे बॉडी में जो testosterone के लेवल्स होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा लो हो सकते हैं। इसलिए ऐसे जो भी कंपाउंड्स हैं जो एस्ट्रोजन जैसे एक्ट करते हैं उनको हमें खाने के अंदर बिल्कुल भी नहीं खाना है। इसके साथ अगर आप रेगुलरली कोई दवाई ले रहे हो या फिर कोई पेन किलर ले रहे हो या फिर कोई स्टेरॉइड जैसी कोई मेडिकेशन ले रहे हो तो आपको उसे डॉक्टर की सलाह से बंद करना चाहिए या उसके डोज को कम करना चाहिए। इसका भी काफ़ी बुरा असर टेस्टोस्टेरोन के लेवल पे पड़ सकता है। इसके साथ साथ अगर आपको कोई भी बुरी आदत है, जैसे कि सिगारेट स्मोकिंग हो या फिर शराब पीना हो या फिर टोबैको चोइंग हो, तो ये भी सभी ऐसी बुरी आदतें हैं जिनकी वजह से आपके बॉडी के अंदर जो टेस्टोस्टेरोन का फॉर्मेशन और टेस्टोस्टेरोन के लेवल है वो काफ़ी कम हो सकते हैं। तो इस तरह के टोबैको या फिर स्मोकिंग या फिर अल्कोहल, इस तरह की सभी बुरी आदतों को आपको छोड़ना पड़ेगा। तो आज हमने इस वीडियो में बात की कि टेस्टोस्टेरोन के लेवल को नेचुरली कैसे बढ़ा सकते हैं इसके बारे में। अगर आपके इसके विषय में कुछ डाउट्स है तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हो। Thanks for watching this video till then. Thank you very much.